Hello student, welcome to our YouTube channel. तो आज हम आज हम लोग एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर लिखिए का जो प्रश्न है, उत्तर है, वो करने जा रहे हैं। जी, आपके बुक में जो स्क्रीन पे दिख रहा है, यहाँ पर, यहाँ पे जो दिख रहा है बी नंबर का, ठीक है, कि एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर लिखिए। इसका मैं क्वेश्चन यहाँ पर आप लोगों को दिखा रही हूँ, आंसर मैं खुद अभी बोलते जाऊँगी। क्वेश्चन आप लोग देख लीजिए, यही क्वेश्चन है और इसके अलावा मैंने खुद से तैयार किए हैं वो सारे क्वेश्चन हैं। इसके अलावा मैं बहुत सारे ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बता दूँगी जो आप अपने से भी कर सकते हैं और इस तरह से ध्यान से करने से इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन आएंगे एग्जाम में जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो हर बार आते हैं, इवन मैंने एक्सपीरियंस किया है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है, तापीय विद्युत ऊर्जा नवीनीकरण है, नवीकरणीय है या अनवीनीकर अनवीकरणीय है, ठीक है। तो उसका आंसर मैं यहाँ पे नहीं बता रही हूँ आपको, आंसर मैं यहाँ पे दूसरे पेज में बता रही हूँ। ये आप क्वेश्चन देख लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर अपने बुक से मिला लीजिए। मैं उन सबके क्वेश्चन के साथ साथ आंसर भी बताते जाऊँगी, ठीक है। और भी एक्स्ट्रा क्वेश्चन है, देखिए जो स्क्रीन पे आपके दिख रहा है क्वेश्चन, तापीय विद्युत ऊर्जा एक अनवीकरणीय यानी कि नॉन रिन्यूएबल सोर्स है, ठीक है। और ये जो मैंने भी क्वेश्चन बताया उसका आंसर है। उसके बाद दूसरा नंबर जो क्वेश्चन है, निर्वहनीय जल प्रबंध का एक उपाय लिखिए। निर्वहनीय जल प्रबंध का एक उपाय लिखिए, तो उसका उपाय क्या हो सकता है कि छोटे-छोटे जलाशयों का निर्माण करना, छोटे-छोटे जल ग्रहण बांधों का निर्माण करना, एक उपाय लिखने को कहा गया है। यहाँ पे मैंने दो बताया है। उसके बाद दस प्रतिशत नियम किसने प्रतिपादित किया था, सॉरी प्रतिपादित किया था, दस नियम किसने प्रतिपादित किया था, सॉरी पहले सी नंबर का है क्वेश्चन है, सॉरी। ऑक्सीजन चक्र किसे कहा, किसे कहते हैं, जो स्क्रीन पे दिख रहा है वो सब आंसर्स है। ऑक्सीजन चक्र किसे कहते हैं, आंसर है कि वह विधि जिसके द्वारा ऑक्सीजन प्रकृति से सजीवों में प्रवेश कर प्रवेश कर पुनः सजीवों से प्रकृति में मुक्त होती है, ऑक्सीजन चक्र कहलाती है। यानी कि जिस विधि के कारण पहले क्या है, जिसके द्वारा ऑक्सीजन प्रकृति से सजीवों में प्रवेश करती है, हम श्वसन के जरिए, फिर हम लोग श्वसन के जरिए हम लोग ऑक्सीजन को लेते हैं और फिर हम उस क्या करते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ते हैं, फिर वो प्रकृति में जाकर फिर उसको पेड़ पौधे लेते हैं, पेड़ पौधे लेकर फिर उसको ऑक्सीजन गैस वहाँ वो कार्बन डाइऑक्साइड गैस को पुनः चक्रण अपने प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा अपने भोजन के निर्माण के फलस्वरूप ऑक्सीजन गैस हमें देते हैं, तो पुनः वो प्रकृति में वापस आ जाता है। तो ये पूरा जो कंप्लीट साइकिल जो चला, इस चक्र को ही ऑक्सीजन चक्र कहा जाता है, ठीक है। तो इतना डिटेल्स में ना लिख कर यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म में लिखा हुआ है क्या कि वह विधि जिसके द्वारा ऑक्सीजन प्रकृति से सजीवों में प्रवेश कर और पुनः सजीवों से प्रकृति में मुक्त होती है, तो ऑक्सीजन चक्र कहलाती है, ठीक है। Oxygen cycle refers to the movement of oxygen through the atmosphere या एयर या बायोस्फीयर प्लांट्स एंड एनिमल्स के द्वारा and the lithosphere earth crust के द्वारा द्वारा भी वो फिर से वापस आता है, ये मूवमेंट होते रहता है। उसके बाद है कि दस प्रतिशत नियम किसने प्रतिपादित किया, तो आंसर होगा कि लिंडेमान ने किया था 1942 ईस्वी में, ठीक है। उसके बाद है द्वितीय उपभोक्ता किसको कहा, द्वितीय उपभोक्ता का एक उदाहरण लिखिए, तो मैंने यहाँ दो तीन उदाहरण दे दिया है। द्वितीय उपभोक्ता क्या है, चील, सांप, हाइड्रा प्राणी के शरीर पर पाए जाने वाले शैवाल का क्या नाम है, तो जो आंसर है ये है, जो आंसर आप लोग के स्क्रीन पे दिख रहा है, जुको जुक्लोरेला, ठीक है, ये आंसर है। उसके बाद है क्वेश्चन क्या कि 12 अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे यानी कि 12 अक्टूबर 1999 1999 ईस्वी को विश्व की आबादी कितनी हो गई थी, तो विश्व की आबादी उस समय वन सिक्स बिलियन थी, जो आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है सिक्स बिलियन थी, ठीक है। उसके बाद कहा गया है कि बायोम क्या है, what is biome, biome क्या होता है, किसी निर्दिष्ट जलवायु यानी किसी विशेष जलवायु द्वारा प्रभावित निश्चित जीव समूह को बायोम कहते हैं। यहाँ यहाँ पर बताया जा रहा है कि अब कोई एक ऐसा एनवायरनमेंट है, वहाँ पर किस तरह का जलवायु है, उसके अकॉर्डिंग उस निश्चित जीव समूह को यानी पूरे जीव समूह के बारे में कहा जा रहा है, तो उससे वो प्रभावित होता है तो उसको वहाँ का बायोम कहा जाता है। A biome is an area classified according to the species, species के द्वारा जो एरिया क्लासिफाइड कहा गया है that live in a in that location, जो कि वो उस आवास में रहते हैं, ठीक है। उसके बाद ऑटकोलॉजी क्या है और सिनकोलॉजी क्या है, इसको देखते हैं। यहाँ दिया गया है what is ऑटकोलॉजी और साइनोकोलॉजी, सीनेकोलॉजी या साइनोकोलॉजी कहा जाता है, वो क्या है। तो autecology is the study of individual organism, एक इंडिविजुअल स्टडी है इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म के ऊपर और द इंडिविजुअल स्पेसीज के ऊपर है। It is also known as population ecology, इसको पॉपुलेशन इकोलॉजी के नाम से भी जाना जाता है। तो किसी विशेष जीव या प्रजाति के पारिस्थितिक पारिस्थितिक संबंध के अध्ययन को ही ऑटकोलॉजी कहा जाता है। और साइनो और साइनोकोलॉजी क्या है, synecology is the study of group of organism, ठीक है। यहाँ इंडिविजुअल है और यहाँ पर ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म, यही डिफरेंस हो सकता है दोनों में। यदि पूछा जाए कि ऑटकोलॉजी और साइनोकोलॉजी में क्या है डिफरेंस, तो आप ये इसको लिख सकते हैं कि ऑटकोलॉजी आर्टिकोलॉजी और साइनोकोलॉजी में यही डिफरेंसेस है कि एक आर्टिकोलॉजी इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म के ऊपर स्टडी किया जाता है और यह साइनोकोलॉजी स्टडी किया जाता है group of organisms of different species के ऊपर, ठीक है, विच आर एसोसिएटेड टुगेदर, जो एक दूसरे के साथ वो जुड़े हुए रहते हैं as a unit in a form of community, एक कम्युनिटी बनाते हैं जुड़ के। तो किसी एक विशेष अंचल के जीव समुदाय, जीव समुदाय यानी कम्युनिटी के बारे में बताया जा रहा है कि पारिस्थितिक संबंध के अध्ययन की जानकारी को ही, अध्ययन को ही सिनेकोलॉजी नाम दिया गया है।
ठीक है, उसके बाद मैंने खुद से तैयार किया है क्वेश्चंस हैं कि what is ammonification और नाइट्रिफिकेशन किसको कहा जाता है। ठीक है, यहाँ पर अमोनिफिकेशन और नाइट्रिफिकेशन में डिफरेंसेस भी पूछ सकता है आपको, और इस तरह से बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन बन जाएंगे। तो अमोनिफिकेशन रेफ अमोनिफिकेशन कहा जाता है, ammonification refers, refers to an any chemical reaction, कोई भी एक केमिकल रिएक्शन होता है जिसके कारण in which N H two group are converted in ammonia, जो कि एन एच टू जो ग्रुप होता है, बहुत सारे एन एच टू ग्रुप में जितने भी होते हैं कंपाउंड्स हैं, केमिकल रिएक्शन के फलस्वरूप अमोनिया कन्वर्ट होके बनता है और इट्स आयोनिक फॉर्म, और, और इसके आयोनिक फॉर्म में तो उसको अमोनिफिकेशन, उस प्रोसेस को अमोनिफिकेशन कहा जाता है। अमोनिया उसका उस जितने भी जो भी रिएक्शन होगा उसका अमोनिया एक एंड प्रोडक्ट होगा, लास्ट में अमोनिया निकलेगा। नाइट्रिफिकेशन क्या है कि the process in which the bacteria in the soil, उस प्रोसेस के फलस्वरूप जहाँ पर मिट्टी में जो बैक्टीरिया होता है use oxygen to change compounds, nitrogen के कंपाउंड्स को चेंज कर देते हैं ऑक्सीजन के साथ मिलके इन डेड प्लांट्स और मटेरियल्स के साथ नाइट्रेट्स में बदल देते हैं, which plants can then absorb as food, जो कि प्लांट्स क्या करते हैं उस नाइट्रेट्स को, अ, फूड के रूप में लेते हैं। तो हम लोग इसको हिंदी में ऐसे लिख सकते हैं कि अमोनीकरण प्राकृतिक नाइट्रोजन यौगिकों को अमोनिया में परिवर्तित करने की प्रक्रिया है। और, अ, नाइट्रिफिकेशन लिख सकते हैं कि वह प्रक्रिया जिसमें अमोनिया का ऑक्सीकरण नाइट्रेट, नाइट्रेट में करते हैं और नाइट्रेट जीवाणु क्या करते हैं, नाइट्रोबैक्टर नाइट्रेट फिर क्या बनाते हैं, नाइट्रेट बनाते हैं, जो फिर पादप द्वारा भूमि के से जड़ों द्वारा अवशोषित कर लिया जाता है। ठीक है, और भी क्वेश्चन है, what is nitrogen cycle, carbon cycle और है, अ, ये ऑक्सीजन साइकिल, ये तीनों इंपॉर्टेंट है, आपके शॉर्ट क्वेश्चंस में ही आ सकते हैं। यहाँ पर what is nitrogen cycle, तो नाइट्रोजन साइकिल वह विधि जिसके द्वारा नाइट्रोजन, वही बात है कि प्रकृति से सजीवों में प्रवेश कर फिर पुनः सजीवों से प्रकृति में मुक्त होती है, तो नाइट्रोजन साइकिल कहलाती है। The nitrogen cycle is the biochemical, biogeochemical लिखा गया है, biogeochemical cycle by which nitrogen is converted into multiple, multiple chemicals form में बदलते हैं as it circulates among atmospheric, terrestrial या फिर मैरीन इकोसिस्टम में भी प्रवेश करते हैं। ठीक है, तो इसको नाइट्रोजन साइकिल के नाम से जाना जाता है। यहाँ पे और भी क्वेश्चंस हैं कि what is food chain, food web और एनर्जी फ्लो कहाँ, क्या एनर्जी फ्लो इकोसिस्टम में क्या होता है, क्या है। तो फूड चेन क्या होता है, फूड चेन वह है, a food chain is a linear flow, linear flow होता है एनर्जी का, and the nutrients from one organism to another, एक ऑर्गेनिज्म से दूसरे ऑर्गेनिज्म में ये पोषण जाते रह जाता है। ठीक है, फूड वेब क्या होता है, क्या food web shows the many different plants, many different, sorry, many different paths और, और प्लांट्स हैं एंड एनिमल्स आर कनेक्टेड. इसमें फूड वेब के द्वारा बहुत सारे डिफरेंट पाथ के जरिए प्लांट्स और एनिमल्स एक दूसरे के साथ क्या रहते हैं, कनेक्टेड रहते हैं। जैसे कि क्या है कि एक हॉक है, हॉक पक्षी है, might also eat and mouse, mouse को भी खा सकता है वो, स्क्वायरल को भी खा सकता है, फ्रॉग को भी खा सकता है और सम अदर एनिमल्स को भी खा सकता है। तो ये फूड वेब है एक तरह का। एनर्जी फ्लो किसको कहा जाता है कि energy flow is the flow of energy through living things within an ecosystem. यानी कि कहा गया है कि ऊर्जा प्रवाह एक एक पारिस्थितिकी तंत्र के भीतर जीवित चीज़ों के माध्यम से ऊर्जा का प्रवाह होता है, ठीक है। यानी कि एक से दूसरे में फिर से वो ऊर्जा का प्रवाह हो जाता है। लेकिन ये एक देश एक दैशिक होता है, इसमें ऊर्जा का प्रवाह एक दैशिक ही होता है, क्योंकि फिर से जो ऊर्जा जो चली जाती है वो फिर से वापस लौट के नहीं आती है, ठीक है। तो एक दैशिक है ये। फूड वेब के साथ उसी तरह से हिंदी में लिखा गया है कि खाद्य श्रृंखलाओं का परस्पर जुड़ना ही खाद्य जाल, खाद्य जाल कहलाता है, फूड वेब जिसको कहा जाता है। और फूड चेन किसको कहा जाता है, किसी भी प्राकृतिक समुदाय में पाए जाने वाला जीवधारियों का क्रम जिसके माध्यम से ऊर्जा का स्थानांतरण होता है, उसको हम लोग फूड चेन के नाम से जाना जाता है, ठीक है। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस भी हैं जैसे कि आपके बहुत इंपॉर्टेंट है कि कुछ जो मैंने यहाँ पर लिखा नहीं लेकिन मैं आपको बता रही हूँ, आप लोग ध्यान से देखिएगा। जैसे प्रकाश संश्लेषण का जो है, प्रकाश संश्लेषण की जो ऊर्जा है वो किस ऊर्जा से किस ऊर्जा में कन्वर्ट होती है, ठीक है। उसी तरह से गीजर का ऊर्जा किस ऊर्जा से किस ऊर्जा में कनेक्शन होता है, मतलब रूपांतरित होती है। वाष्प इंजन का है, ठीक है, ये सब इंपॉर्टेंट है। उसी तरह से ड्रम बजना या ढोलक बजना, ये सब इंपॉर्टेंट है कि इनका ऊर्जा का स्थानांतरण रूपांतरण किस से किस में हो रहा है। उसके बाद है कि बहुत सारे ऐसे दिए होंगे जो कि नॉन रिन्यूएबल और रिन्यूएबल जो एनर्जी है वो उसका नाम बताइए, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है जो शॉर्ट वेरी शॉर्ट में आ सकते हैं। उसके बाद इनका यूजेज भी एक दो आ सकते हैं, वो इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा है ये आ, आ, और भी बहुत सारे हैं फूड फूड से रिलेटेड जितने भी हैं वो सब आ सकते हैं। बहुत सारे छोटे छोटे अल्टरनेट क्वेश्चंस आ सकते हैं। और है आपका जैसे कि रेन वाटर हार्वेस्टिंग किसको कहा जाता है, rain water, what is rain water harvesting, ये सो वेरी शॉर्ट में आ सकता है। मैंने यहाँ लिखा नहीं है, यदि आपको कुछ ऐसा भी क्वेश्चंस के आंसर नहीं पता हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर करिएगा, मैं बता दूंगी, ठीक हो, ठीक है। उसके बाद नेचुरल रिसोर्सेज किसको कहा जाता है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद आता है क्या कि डिकम्पोजर किसको कहा जाता है और तृतीय उपभोक्ता का नाम बताइए, ये तृतीय उपभोक्ता किसको कहते हैं। फिर द्वितीय उपभोक्ता का नाम बताइए, प्राथमिक उपभोक्ता का नाम बताइए, फिर कंज्यूमर्स किसको कहा जाता है, प्रोड्यूसर्स किसको कहा जाता है। ये सब आ सकते हैं जो कि बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होते हैं। और इकोसिस्टम शब्द कहाँ से लिया गया है, इसका अर्थ क्या होता है, इसको किसने प्रतिपादित किया, ये शब्द का प्रयोग किसने किया, ये सब इम्पॉर्टेंट है। तो इसके अलावा मैंने बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन यहाँ पर मैंने आप लोगों के लिए रखा, आप इसके ये पूरे चैप्टर से आप ऐसे भी क्वेश्चंस के आंसर देख भी सकते हैं, जो कि वेरी शॉर्ट में आ भी सकता है और थोड़े एक दो कनेक्ट करके भी, एक या दो क्वेश्चन कनेक्ट करके भी आ सकता है, ठीक है। यदि आपको कुछ और भी क्वेश्चंस के आंसर नहीं पता हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं कोशिश करूँगी रिप्लाई करने के लिए, ठीक है। तो हमारे चैनल को देखिए और बच्चों को शेयर करिए ताकि उनको भी लाभ मिल सके, ठीक है। Okay then, bye.